पुझाब की तीवी देख रहे हैं सभी दर्शोकों का स्वागत तस्वीर आप सोलन सब्जी मंडी की इस वक्त देख रहे हैं यह जो आलू आप तस्वीरों के मादम से देख रहे हैं यह पहाडी आलू नहीं बरकि पंजाब का अलू है और पंजाब का अलू भी आज तो पहाडी अलू को टकर देता हुआ नजर आ रहा है 21 रुपादी किलो के हिसाब से यह सोलन सब्जी मंडी में यह अलू बिक्राब डरक सोलन सब्जी मंडी में पंजाब से जो आलू की खेप आई है उसका पहुंचा हुआ है और तस्वीर है आप सोलन सब्जी मंडी की इस वक्त देख रहे हैं पहड़ी आलू की बात करें तो पहड़ी आलू के रेट में कोई परिवर्तन नहीं है सब्जी मंडी में पहड़ी आलू इस वक्त बिक रहे हैं पहड़ी आलो का रेट बना हुआ है और पिछले कई दिनों से इसंही भाव में यहां आलू विक रहा है यदि हम प्याज की बात करें तो प्याज के भाव में जुरूर थोड़ी नर्मी हुई है जो 22 रुपर प्रती किलो की हिसाब से भिक रहा है और 16 सब्जी मंडी में पहली बार काफी लंबे समय बाद प्याज के मैक्सिम रेट का 20 रुपर तक कर पहुंचा हुआ है और 19 रुप in SEO सूर्ण्यमंदी लेकर 20 रुप्रति किलों के ससा विस मंदी में इस वक्त प्याजैंब भीक रहा है तो सोलन वापको तस्वीर दिखा रहे हैं बड़ी मातला मैं सब्सक्राइब की ख्रीदओं हो रही तो दबल मातला में सब्जिया कि आपुरती सोलन सब्जी मन्डी में होगी एक रेट में बहूति होती है। इस ब्वक्त भीकरा है। तमाटर के भाव मंडी में 300 पैसे लेकर 400 पै प्रतिक रेट तक बने हुए जिला शिरमौर से भी पहुंच रहा है अंकित जी लसुन के रेट में वैसे तो माना देखा जाए तो 80 रुपाय से लेकर 165 रुपाय के बीच में रेट है लेकिन बीच में कुछ एक लॉट महेंगे भाव में बीच जाते हैं तो जब बुरियें लगती है तो उसी वक्त पता लगता है जिस तरह से कल अर्की का लसुन की 60 बुरियां 180 रुपाय फ्रती कीलो के इसाब से 266 मल्डी में बीची है बाखी लॉट मैक्सिमम जो रेट रहा था 165 रुपाय तक था यदि हम टॉप क्वालिटी के लसुन की बात करें तो टॉप क्वालिटी की लेकर 165 रुपाय तक बिका था एक्स्ट्रा और जो क्वालिटी थी बहुत ही शांदार जिसे कहेंगे और मीडियम आकार का जो लसुन है और 120 रुपाय से लेकर 133 रुपाय तक भी 166 मंडी में कल बिका है और जो क्वालिटी बोली के आकार का लसुन है वो मंडी में बिका था कल असी पैसे लेकर और 110 रुपाय के बीच में इस तरह के भौ रहते हैं सोलन सब्जी मंडी में इस तरह की लसुन का रेट चला हुआ है और आप तस्विरे इस वक्ट मंडी में देख रहे हैं पंजाब से še अलू की आपूरती सोलन सब्जी मंडी में हुई है प्तै आज सोलन सब्सक्राइब मंडी में पहुंच रहा है पंजाब का अलू आपका तस्वीरों के माधम से देख सकते हैं यहां अलू मंडी में 21 रुपरती किलो के इसाब से इस तरह का भाव चला हुआ है और बंटी जी अब हमारे साथ जोडने वाले हैं तो मंटी सी से जानेंगे कि कहां से अलू सोलन सर्जी मंडी में पहुंच रहा है नगरोटा का अलू भी मंडी में आ रहा था वो मंडी में 22 प्रतिकिलो के हिसाब से बिका और इसके अलावा मनाली का अलू भी 20 प्रतिकिलो के हिसाब से सोलन सर्जी मंडी में बिका तो सोलन सर् मंटी में आपको दिखा रहें आप देख सब्सक्राइब कि प्याज की परिमात्रा में एक जार पचास रवे 21 गिलों गया और प्रतिकरेट है इस तरह के भाव है इंजिनेर अरुन तोमर जी, अंकीत राजपू जी और एकिसी चोहान जी, राजीव सैनी नंगल जी, ठाकुर आशु जी और अंकीत कुमार जी मर्था जुड़े हैं तो सभी काम स्वागत करते हैं नमस्काब जी पुड़ी मातरा में मंडी में पहुंच रहा है, जी लट मोर से भी पहुंच रहा है एंडर रपेय बीच बिक रहा है, अलग अलग रेट ह blending है तक शोलन सावरी मदी में और बिकल पर है धिकल और लेका और रहलाये savons लेकर मदी में 5 सबर सब स्लीकर लकार कलाते नहीं करते जो बहुमने दो फ़लाये छोगता है और पलम आज मंडी में आए नहीं थे लेकिन आप साथ और 65 पर के बीच में दाम जुरूर चले हुए आज मंडी में खुमानी आई थी जो विकी एक शासर प्रती किलो और रवी ठावकुर जिमार साथ जूरे हैं अधरा के गेट सोर प्रती किलो के हिसाब से सोलन समझी मंडी म आज एक भीका है और आप लोगों से आगरेफ रहेगा कहीं जाहिएगा नहीं अभी मौसों के अफटेट हम आपको देंगे किसलिए बने रहेगा पंजाब किसलिए टीवी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद बड़ी संक्या में आप हमारे साथ जुड़े हैं आप तस्वीर मंदी में आज पयर इन का किया रही स्टार होगा? और किसलिए और मंदी पालं के अकल टक 65 possível के साथ से बीकोराता है और दन्यवाद धन्यवाद चाहरा